नमस्कार भाईयों और बेनों जंगली मेडिसिन में आपका स्वागत है बहेंकर से बहेंकर दात का दर्द और क्यूला बाहर निकल जाएगा दो मिट में यदि आपके दातों में दर्द है आपके मसूलों से खून आता है ठंडा पानी लगता है मसूलों में दर्द रहता है, मुँ में छाले हैं या दातों में किसी भी पिरकार की प्रॉब्लम है तो उन सभी समस्याओं को दूर करने वाला आज हम आपको एक बहुती कारगार और असरकारी घरलू उपाय बताने वाले हैं जिसको अपना कर आप बहुत आसान तरीके से अपनी दातों की समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं इस पुर्योग को हमने कई बार किया है और काफी लोगों को इसका लाव हुआ है इस उपाय को करने के लिए आपको कुछ साधनती चीरों की आवसकता हुई सबसे पहले आपको अमरूत के चार या पांच पत्ते चाहिए इसके वाद आपको तीन या चार लोंग चाहिए और थोड़ा सा सेंदा नमक अब आप एक तपेली में लगभव एक गिलास पानी गर्म करने के लिए गैस पर रख दीजिए इसके बाद आप इसमें अमरूत के पत्ते डाल दे और साथ में लोंग डाल दे और गर्म होने दे और हाँ आप इसमें सेंदा नमक भी डाल दे इसके बाद इसको कुछ देर तक अच्छी तरह उबाल ले जब पत्नों का रंग डार्क हो जाए यानि की काले जैसे हो जाए तब आप गेस बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रख दें आपको ज़्यादा ठंडा नहीं करना है गुनगुना करना है जब तक ये ठंडा होता है दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजे और यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल जंगली मेडिसिन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर लिजे इस लाल बटन को दबा कर और बेल आइकल को भी जरूर दबाईए है इससे यह होगा कि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसका नेटिफिक्सन मिल जाएगा और आप हमारी आने वाली लेटेस वीडियो को देख पाएंगे तो चलिए अब जो हमारा पानी था ठंडा हो गया है थोड़ा कुनगुना है इस गुनगुने पानी से हम कुला करेंगे कुला करने का यह तरीका है कि आप इसको दो या तीन बार करके अपने मूँ में पूरी तरह पानी को भल लें और कुछ देर के लिए रखा रहने दें जब तक आप रोख सकते हैं पानी को अपने मूँ में ही रखा रहने दें और दो या तीन वार यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके दातों की सभी प्रकारगी प्रॉब्लम दूर हो जाती है दोस्तों दातों के उपर हमने और भी काफी सारी यूसफुल वीडियो बनाई हैं आप उनको भी जरूर देखें आपको उनसे भी लाव होगा तो चलते हैं हम आप को फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में नमस्कार